सावनेर तालुका के केलवत के पास रायबासा गांव के खेतों में खड़ी फसल बह जाने से किसानों को लाखों का नुकसान उठाना पड़ रहा है। वर्तमान में नाले का पानी लगभग आठ के खेतों से बह रहा है। दस किसानों को अपने खेत में खड़ी संतरा, कपास, तुअर आदि फसलों की चिंता सताने लगी है, लेकिन तालुका सिंचाई विभाग अपनी नींद से जागने को तैयार नहीं है। प्राप्त जानकारी के अनुसार रायबासा तालाब का ओवरफ्लो बहाकर ले जाने वाले नाले के किनारे सतीश राव, दीपक राव, प्रतिभा ससनकर, श्यामराव मालोदे, ईश्वर शेंडे, रामकृष्ण वैद्य, इंदु ससनकर समेत कई अन्य किसानों के खेत हैं। रायबासा तालाब से सटे नालों को गहरा करने की मांग को लेकर पिछले साल से सिंचाई विभाग के अभियंता और अधिकारी को की जा रही है। उक्त नाला मिट्टी पत्थरों से भरा होने के कारण रायबासा तालाब का अति प्रवाह पानी सतीश राव के साथ खेतों के बीचों बीच बहते किसानों के खेतों में खड़ी संतरा, कपास, अरहर आदि के साथ साथ किसानों के खेतों के तटबंध तोड़ते हुए संतरा इस खड़ी फसल को अपने साथ बहा ले जा रहा है, जिससे किसानों को आर्थिक संकट के साथ भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। सप्ताह से जारी तेज बारिश के कारण अचानक से रायबासा सरोवर ओवरफ्लो हो जाने और नाले की ऊंचाई बढ़ने से उक्त किसानों के खेतों से पानी बहने लगा। रायबासा ग्राम पंचायत के सरपंच सोनू राव साहब और प्रभावित किसानों ने सिंचाई विभाग के इंजीनियरों और अधिकारियों को अनेक निवेदन देने के बाद भी कोई उपाय नहीं किया जाता देख माननीय एसडीओ अधिकारी अतुल मेहत्रे को लिखित निवेदन देकर प्रभावित किसानों से कार्रवाई की मांग की गई है। उक्त नाले को गहरा करने और इस कार्य में जानबूझकर विलंब करने वाले सिंचाई विभाग के अधिकारियों पर उचित कार्रवाई की मांग पीड़ित किसानों ने की है। सावनेर से INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।